नमस्कार मेरे प्यारे दर्शकों, Tummybiteswithrenu में आपका स्वागत है। आज हम आपको बताने जा रहे हैं ये हरी हरी कसूरी मेथी बनाने की एक नहीं दो दो ट्रिक्स। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि हमें मेथी सुखाने के लिए कैसी मेथी को चुनना चाहिए कसूरी मेथी बनाने के लिए। तो कसूरी मेथी बनाने के लिए हमें ये दो तरीके की मेथी आती है मार्केट में, लंबे पत्तों वाली और एक गोल पत्ते वाली। तो हमें एक गोल पत्ते वाली मेथी को हम लेना चाहिए। हम सब्जी वाले को बोल दे सकते हैं कि हमें कसूरी मेथी बनानी है, तो वो हमें गोल पत्ते वाली मेथी ही दे। तो उसको हम लेके सुखाएंगे तो उसकी बहुत अच्छी खुशबू आती है, लंबे पत्ते वाले से खुशबू नहीं आती। और उसको सुखा के हम उसको साल भर तक इस्तेमाल कर सकते हैं, जब तक कि नई मेथी मार्केट में आती है। तो चलो इसको मेथी को तोड़ते हैं, एक एक पत्ता पत्ता करके तोड़ना है हमने। और डंडी की हमें ज़रूरत नहीं है, डंडी से पत्ते अलग करके और हम सारे पत्ते एक जगह डाल लेंगे। और फिर हम इसको अच्छे से साफ़ पानी में धो के, क्योंकि ये मिट्टी में उगती है तो हमें इसको साफ़ पत्ते पत्ते तोड़ के और धो लेना है। साफ़ पानी में, खुले पानी में धोएंगे तो बढ़िया तरीके से धुल जाएंगे। हमने इसको दो तीन बार पानी में करके धोना है और इसको छाननी में रख के थोड़ी देर पानी निकल जाए तो फिर एक साफ़ कपड़े पे तो उसको बिछा देंगे, ताकि जो थोड़ा पानी और है वो इसमें एब्जॉर्ब हो जाए कपड़े से। और बस इसको पाँच सात मिनट बाद ही माइक्रोवेव कर लेंगे हम। पहले हम चार मिनट के लिए माइक्रोवेव करेंगे और फिर इसको उलट पलट कर देंगे पत्तों को, और फिर इसके बाद चार मिनट के लिए और माइक्रोवेव में रखेंगे। तो बस ये हमारी कसूरी मेथी बिल्कुल बनके रेडी हो जाएगी। तो अब एक मिनट में ही ये ठंडी हो जाएगी बाहर निकालने के बाद में। तो देखिए कितनी क्रिस्पी और लाजवाब मेथी, हरी हरी मेथी बनकर तैयार हो जाती है। तो अगर आपके पास माइक्रोवेव नहीं है तो आप इसको बाहर कपड़े में रख के, कमरे में ही रूम टेम्परेचर पर ही इसको सुखा सकते हैं। धूप में नहीं सुखाएंगे, धूप में मेथी काली पड़ जाती है। बस ये हरी हरी और कुरकुरी मेथी बनाने का है ना कितना आसान तरीका। केवल आठ मिनट के अंदर आप ये कुरकुरी और ज़बरदस्ती मेथी बना के तैयार कर सकते हैं। और इस मेथी को साल भर तक एंजॉय करें। आलू के पराठे में डालें, कढ़ी में डालें, मेथी आलू बनाएं, आलू बनाएं तो उसमें डालें। तो क्या है ना, क्या मज़ेदार और लाजवाब सी कसूरी मेथी बनाने की ट्रिक केवल चार मिनट में और चार मिनट और में, मतलब कि टोटल आठ मिनट में आप कसूरी मेथी बना के तैयार कर लेंगे। और बाज़ार से महंगी मेथी लाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। अब आपको पैकेट वाली मेथी लेने की ज़रूरत नहीं, घर में बनाएं कसूरी मेथी। अगर आपको मेरी ये टिप्स और ट्रिक्स पसंद आई तो अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स के साथ ज़रूर शेयर करें और Tummybiteswithrenu को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you for watching my channel.